ओम गणेशाय नमः। प्यारे भक्तगणों, आज आप सभी श्रवण करेंगे माँ पार्वती की पावन कथा और ये कथा है गौरी माता का कामदेव को श्राप देना। एक बार मृत्यु लोक में मानवों द्वारा यज्ञ यज्ञ आदि कर्मों के ना होने से इंद्रदेव चिंतित हो गए। फिर ब्रह्मादेव के आदेश अनुसार उन लोगों ने श्री महालक्ष्मी का आराधना की। श्री महालक्ष्मी ने अपने पुत्र कामदेव को देव कार्य में सहायता करने के लिए भेजा। कामदेव का लोकाधिपति राजा वीरव्रत ने सैनिकों से घोर युद्ध हुआ, जिसमें कामदेव ने सबको भगा दिया। राजा वीरव्रत ने इस आपत्ति के निवारण भगवान शंकर की आराधना की। शंकर से विजय प्राप्ति का वरदान पाकर राजा ने कामदेव से पुनः युद्ध छेड़ दिया। उन्होंने शंकर प्रेरित त्रिशूलात्मक बाण कामदेव पर चलाकर उसे धराशायी कर दिया। लक्ष्मी जी के दूतों ने जब कामदेव का निश्चेष्ट शरीर लक्ष्मी जी के पास पहुंचाया, तब उन्होंने त्रिपुरांबा प्रसाद से अमृत द्वारा उसे पुनर्जीवित कर दिया। शंकर के प्रभाव से अपने पराजय तथा मृत्यु का वृत्तांत सुनने के साथ ही कामदेव के मन में शंकर के प्रति घोर देश की गांठ पड़ गई। उसने त्रिपुरांबा की आराधना द्वारा बल संचय कर शंकर को हराने की अपने मन में प्रतिज्ञा की। इतने में ही श्री महालक्ष्मी ने त्रिपुरांबा की प्रार्थना की। तदनुसार त्रिपुरांबा द्वारा प्रेषिता गौरी वहां प्रकट हुई। श्री महालक्ष्मी ने कामदेव की पराजय तथा उसकी प्रतिज्ञा आदि का वृत्तांत गौरी को सुनाकर इस आपत्ति के निवारण का उपाय पूछा। गौरी ने लक्ष्मी तथा कामदेव दोनों को समझाते हुए कहा, शंकर जी सर्वश्रेष्ठ हैं, उनसे स्पर्धा करना उचित नहीं है। उन्हीं की आराधना करके अपना अभिष्ट प्राप्त करना उचित होगा। गौरी की बात सुनकर कामदेव रुष्ट हो गया और उसने शंकर जी को जीतने की अपनी प्रतिज्ञा से टस से मस न होने की बात कही। सुनकर गौरी माता क्रोध हो उठी और उन्होंने कामदेव को श्राप देकर कहा, कामदेव, तुम शिवजी द्वारा दग्ध हो जाओगे। प्रिय पुत्र को गौरी द्वारा श्रापित सुनकर महालक्ष्मी ने भी गौरी को श्राप दे डाला, तुम भी पर निंदा सुनकर दग्ध हो जाओगी। महालक्ष्मी का यह श्राप सुनकर गौरी ने भी लक्ष्मी को श्राप दिया, तुम पति विरह का दुख तथा सब पत्नियों से कलेश पाओगी।
परिमाण स्वरूप लक्ष्मी और गौरी में युद्ध प्रारंभ हो गया। परस्पर के प्रहारों से दोनों मूर्छित होने लगे। किसी तरह ब्रह्मा जी और सरस्वती के बीच बचाव से वह युद्ध शांत हुआ। शिवजी को जीतने की अभिलाषा से कामदेव ने अपनी माता महालक्ष्मी से त्रिपुरांबा के उपदेश ग्रहण कर मंदराचल की गुफा में बैठ आराधना आरंभ कर दी। कुछ दिन बाद त्रिपुरांबा ने प्रसन्न होकर सपने में कामदेव को अत्यंत गुप्त पंचदर्शी विद्या का उपदेश दिया। कई वर्ष तक कामदेव ने एकाग्र भाव से जगदम्बा की आराधना की। उसकी आराधना से प्रसन्न होकर भगवती ने उसे प्रत्यक्ष दर्शन देकर कहा, कामदेव, आज से तुम अजय हुए। यह कहकर भगवती ने अपने धनुष सरों से धनुष तथा सर उत्पन्न कर कामदेव को सौंप दिए। दक्ष यज्ञ में पति निंदा सुनकर भस्मीभूत सती रूपा गौरी निभो रूप में स्थित हो गई और कुछ समय बाद हिमाचल की कठोर आराधना से प्रसन्न होकर उन्होंने उसकी कन्या बनना स्वीकार कर लिया। कालांतर में पर्वतराज का पुत्री उमा रूप में प्रकट हुई। इधर तारकासुर वध में शिव पुत्र को सेनापति बनाना आवश्यक समझकर इंद्र ने शिव का तपोभंग करने के लिए काम को आज्ञा दी, किंतु गौरी के समक्ष ही शिव जी ने अपने तृतीय नेत्र से काम को दग्ध कर डाला। प्रेम से बोलिए, माता रानी की जय, हर महादेव माता गौरी की जय। प्राचीन काल में सर्व समृद्धिपूर्ण वर्धमान नगर में रूपसेन नाम का एक धर्मात्मा राजा था। एक दिन उसके दरबार में वर नाम का एक गुणी व्यक्ति अपने पत्नी, कन्या एवं पुत्र के साथ वृत्ति के लिए उपस्थित हुआ। राजा ने उसकी विनयपूर्ण बातें को सुनकर प्रतिदिन एक सहस्त्र स्वर्ण मुद्रा का वेतन नियत कर सिंह द्वार के रक्षक के रूप में से नियुक्त कर दिया। दूसरे दिन राजा ने अपने गुप्तचरों से जब पता लगाया तो ज्ञात हुआ कि वह अपना अधिकांश द्रव्य यज्ञ, तीर्थ, शिव विष्णु के मंदिरों में आराधना आदि कार्यों तथा साधु ब्राह्मण एवं अनाथों में वितरित कर अल्प यत्न से से अपने परिजनों का पालन करता है। इससे राजा ने प्रसन्न होकर उसकी नियुक्त को पूर्ण रूप से अस्थायी कर दिया। एक दिन आधी रात में जब मूसलाधार बारिश, बादलों की गरज, विद्युत एवं झंझनाहट से रात्रि की विभीषिका सीमा स्पर्श कर रही थी, शमशान में किसी नारी के करुण क्रदन की ध्वनि राजा के कानों में पड़ी। राजा ने सिंह द्वार पर उपस्थित बीरबल से इस रुदन ध्वनि का पता लगाने के लिए कहा। जब बीरबल तलवार लेकर चला, राजा भी उसके भय की आशंका तथा सहयोगार्थ एक तलवार लेकर गुप्त रूप से उसके पीछे लग गया। बीरबल ने शमशान में पहुंचकर एक स्त्री को वहां रोते देखा और उससे जब इसका कारण पूछा तो उसने कहा, मुझे इस राज्य की लक्ष्मी अथवा राष्ट्रीय लक्ष्मी समझो। इसी माह के अंत में राजा रूपसेन की मृत्यु हो जाने पर मैं अनाथ होकर कहाँ जाऊंगी, इसलिए रो रही हूँ। बीरबल ने राजा की दीर्घ आयु के लिए जब उससे उपाय पूछा, उसने बताया, तुम अपने पुत्र की चंडिका के सामने बलि देने पर राजा की शतायु होने की बात कही। फिर क्या था, बीरबल उल्टे पांव घर लौटकर पत्नी पुत्र आदि को जगाकर और उसकी सम्मति लेकर उनके साथ चंडिका मंदिर में पहुंचा। राजा भी गुप्त रूप से पीछे पीछे सर्वत्र जाता रहा। बीरबल ने देवी की प्रार्थना कर राजा की आयु बढ़ाने के लिए अपने पुत्र की बलि चढ़ा दी। इसे देखते ही उसकी बहन का दुख से हृदय फोट हो गया। फिर उसकी माता भी चल बसी। बीरबल इन तीनों का दाह संस्कार कर स्वयं भी राजा की आयु की वृद्धि के लिए बलि चढ़ गया। राजा छिपकर यह सब देख रहा था। उसने देवी से प्रार्थना की, अपने जीवन को व्यर्थ बताते हुए और अपना सिर काटने के लिए उसने जैसे ही तलवार खींची, वैसे ही देवी ने प्रकट होकर उसका हाथ पकड़ लिया और वर मांगने के लिए कहा। राजा ने देवी से परिजनों सहित बीरबल को जीवित करने की प्रार्थना की। फलतः देवी ने सबको जीवित कर दिया और राजा चुपके से वहां से चलकर अपनी अटालिका में जाकर लेट गया। इधर बीरबल भी चकित होता हुआ तथा देवी की कृपा मानता हुआ अपने पूर्ण जीवित परिवार को घर पर छोड़कर राजा प्रसाद सिंह के द्वार पर खड़ा हो गया। जब राजा ने उसकी वहां उपस्थिति के लक्षणों से परिचित होकर उसे बुलाकर अज्ञात नारी के रुदन का कारण पूछा, तब बीरबल ने कहा, राजन, यह सब देवी भगवती का ही चमत्कार था। देवी ने मेरे स्वामी भक्ति की परीक्षा ली थी, चिंता की कोई बात नहीं है। इस पर राजा ने मन ही मन उसकी धीरता तथा स्वामी भक्ति की प्रशंसा की और प्रातःकाल सारी बात अपने सभासदों को बताकर बीरबल को पुत्र सहित कर्नाट एवं लाट देश का अधिपति बना दिया। उसने बीरबल को अपने तुल्य ही स्मृतिशाली बनाकर अपनी मैत्री के दृढ़ता का निश्चय किया। से बोलिए चंडी माता की जय।